हेलो एवरीवन, यहाँ पे हम धान काटिंग के लिए जा रहे हैं गाइस। यहाँ पे देख सकते हैं इधर मेरे दोस्त लोग भी आ रहे हैं। आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर गाइस। मेरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए, आप लोग को मैं पूरा village vlog देने वाली हूँ आज। यहाँ पे देख सकते हैं हम धान काटिंग के लिए आए हैं। ये है हमारा खेत, ये है मेरे पार्टनर जो कि धान काटने के लिए आए हैं गाइस। ये देखो हमारा हालत भिखारी जैसा हुआ है गाइस, क्या करें। आसाम में अभी धान काटिंग चल रहा है ना। ये देखो मेरा बाल भी ऐसे उड़ रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो कड़ी धूप में हम लोग धान काटिंग कर रहे हैं। इधर मेरी बहन है, उधर चाची, और इधर देखो इधर मेरे देवरानी और उधर चाची सास है। ये सब हम धान काटिंग कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए ऐसे काटिंग करते हैं। ये देखिए ये है हंसिया गाइस, तिम्रो उम्लाले खेलिरहेको होला नि। ये है हंसिया और ये है धान। अब आसाम में अभी धान का कटिंग चल रहा है। हम तो अपने हाथों से काटते हैं गाइस। यहाँ पे देख सकते हो ये है धान खेती और ये है मेरे हाथ में, और हमारा ये सारा खेत है गाइस। यहाँ पे देख सकते हो हरा भरा पका पका धान ऐसे कटिंग कर रहे हैं। कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए पूरा भरा पूरा खेत है, ये सब हमारा है गाइस। ऑलरेडी हमने यहाँ पे इतना कटिंग करके रख दिया है, यहाँ पे देख सकते हो। और ये है ये पूरा धान खेती हमारा है गाइस।
सुबह सुबह का मौसम है और यहाँ पे देख सकते हैं कितना सुंदर नज़ारा है। ये सारा खेती हमारा है जो कि अभी पक चुका है। ये सारा धान हमारा यहाँ पे देख सकते हो कितना सुंदर दिखाई देता है और मौसम भी बहुत सुंदर है। आज तो धूप भी कड़ी लगी है। तो थोड़ी देर धान काटने के बाद हमारा लंच टाइम भी हो जाता है।
यहाँ पर देख सकते हो ये है हमारा खाना आज का। इधर प्याज और चिल्ली ये है, और ये देखो झालमुरी बोलते हैं इसको।
और गाइस kheto mai बैठ के खाने का मज़ा ही कुछ अलग होता है, बहुत अच्छा लगता है सब एक साथ बैठ के ऐसे खाए तो। हम लोग ऐसे ही करते हैं। और आप लोगों के साथ मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ हमारा खेत का नज़ारा। ये देख सकते हैं कितना सुंदर धान खेती है हमारा।
और मैं यहाँ पे सज धज के आज बाज़ार जाने के लिए निकल चुकी हूँ। kheto mai थोड़ी देर धान का काटिंग करके यहाँ पे बाज़ार जाने के लिए देखिए गाइस मैं निकल चुकी हूँ। ये है हमारा रास्ता जो कि हमारा गांव, प्यारा सा गांव। ये बर पीपल के छाव है, यहाँ पे देख सकते हो।
यहाँ से मैं निकल रही हूँ। आज मैं आप लोगों का हमारा बाज़ार का पूरा व्यू दिखाऊंगी। हमारा यहाँ का गोरुबंदा बाज़ार जो है मिसामारी का, तो सब आप लोग के साथ शेयर करूँगी क्या क्या दिख क्या क्या है बाज़ार में। तो मेरे ब्लॉग में बने रहिए। हमारा गांव का गली ये है रास्ता, यहाँ पे देख सकते हैं मैं जा रही हूँ। ये है हमारा गांव का रास्ता, प्यारा सा गांव।
गाइस ये है हमारा चाराली, जो कि नहारानी चाराली बोलते हैं। यहाँ पे है चार रास्ता। तो मुझे यहाँ पे आके ऑटो का वेट करना पड़ा क्योंकि ऑटो नहीं आया था। तो मैं यहाँ पे बैठ के ऑटो का इंतज़ार कर रही हूँ। ये देख सकते हैं हमारा गांव का नज़ारा। बर पीपल के छाँव के नीचे बैठ के मैं ऑटो का इंतज़ार कर रही हूँ। फाइनली ऑटो भी आ चुका है। तो मैं यहाँ पे देख सकते हो ऑटो में उठ के बाज़ार के लिए रवाना हो चुकी हूँ। तो मेरा ब्लॉग को लास्ट तक ज़रूर देखिए। मैं आप लोग को बाज़ार का थोड़ा-थोड़ा व्यू दिखाने की कोशिश करूँगी। तो हमारे यहाँ क्या गोरुबंदा बाज़ार में क्या-क्या है आप लोग के साथ मैं शेयर करूँगी। तो मेरे ब्लॉग को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो हमारा बाज़ार का भी मज़ा लीजिए मेरे ब्लॉग के साथ साथ। ये देखिए हमारा यहाँ का रास्ता जो कि हम जा चुके हैं गाइस। रास्ता के दोनों साइड में पेड़ पौधे, कितना हरियाली, हरे भरे हरे भरे जंगल के बीच का रास्ता। गांव में बहुत शांति वातावरण है गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं। फाइनली मैं जाते जाते बाजार भी पहुंच चुकी हूँ। ये देखिए बाजार का नज़ारा, यहाँ से हमारा बाजार शुरू होता है गाइस। कितना भीड़ भड़ाका हो चुका है। मैं बाजार में घुस चुकी हूँ, यहाँ पे देख सकते हो आज का दृश्य। तो मैं बाजार में आप लोग को साथ सारा वीडियो ब्लॉग शेयर करने वाली हूँ, क्या-क्या लेती हूँ, क्या-क्या देखा है मुझे, तो मेरे ब्लॉग के साथ बने रहिए। ये देखिए कितना प्यारा स्वेटर आया है आजकल, अभी ठंड पड़ गई है ना, तो यहाँ पे देख सकते हो बहुत सुंदर सुंदर सॉफ्ट स्वेटर जो कि ऊल का है, बहुत सुंदर लेडीज़ के लिए। यहाँ पे देख सकते हो कलर भी बहुत बहुत है यहाँ पे। तो हमारे बाज़ार में ऐसे ऐसे कपड़े मिलते हैं गाइज। मुझे तो ये वाला स्वेटर बहुत पसंद आया दोनों। तो फाइनली यहाँ पे देख सकते हो और लेडीज़ और जेंट्स यहाँ पे देख सकते हो, लड़कों के लिए भी बहुत अच्छे अच्छे क्वालिटी के जैकेट वगैरह रखा है, यहाँ पे देख सकते हो। ये देखो छोटे छोटे बच्चों के लिए भी कितना सुंदर सुंदर कपड़ा रखा है। ये बाज़ार तो हमारे लिए बहुत अच्छा है क्योंकि यहाँ पे देखिए स्वेटर का वेराइटीज देखिए कैसे कैसे रखा। हमारे ये गोरुबंदा बाज़ार में आप जैसा चाहो वैसे ही कपड़े मिलते हैं, जैसा डिजाइन चाहो वैसा।
अलग-अलग दुकान है, बहुत लंबा बाजार है। यहाँ पे देख सकते हो कितना लंबा है। जहाँ भी देखो कपड़े, गर्म कपड़े अभी और जो भी देखो वही पसंद आ जाता है। तो फाइनली मैं कपड़े के बाज़ार से निकल के इधर बैगों का बाज़ार में आ जाती हूँ। यहाँ पे देख सकते हो अलग-अलग टाइप के बैग यहाँ पे रखा है। मुझे तो सारे बैग बहुत पसंद आते हैं। यहाँ का बाज़ार का बैग यहाँ पे देख सकते हो कितना सुंदर सुंदर बैग रखा है। जैसा मर्जी आप यहाँ पे ले सकते हो, बहुत सस्ते में मिल जाते हैं। और यहाँ पे देख सकते हो क्रिसमस भी आ रहा है, तो यहाँ पे क्रिसमस के लिए स्टार भी लगा के रखा है।
बहुत सुंदर सुंदर गुब्बारे बना के यहाँ पे रखा है, आप लोग ले सकते हो।
और यहाँ पे देख सकते हो सैंडल का बाजार, जो कि जूता सैंडल का बाजार भी बहुत बड़ा लगता है गाइस। यहाँ पे देख सकते हो ठंड पड़ गई है तो चारों ओर जूता ही जूता निकल चुके हैं गाइस। आप कैसा पसंद करोगे तो वैसा ही मिल जाता है हमारे यहाँ का बाजार में। तो देख सकते हो यहाँ पे भी कितने सुंदर सुंदर सैंडल, चप्पल और जूते रखे गए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो अलग-अलग जो पसंद आया वही ले सकते हो। बहुत बड़ा बाजार है। जूता बाजार के सामने ही यहाँ पे देख सकते हो बम्बो का कितना सुंदर सुंदर मांदरो बोलते हैं हम लोग। तो यहाँ पे मांदरा पासी बना के रख चुके हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इसमें धान चावल जो भी आप लोग रख सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो कितनी सुंदर तरीके से बुन के बनाया गया है। तो हमारे बाजार में ये सब मिलते हैं गाइस। यहाँ पे देख सकते हो मुर्गी वगैरह भी आप ढक के रख सकते हो और गोबर भी इस पासी में उठा के फेंक सकते हो। इतना सुंदर सुंदर। और मैं यहाँ से थोड़ा संतरा लेती हूँ गाइस। यहाँ पे देख सकते हो ताज़े ताज़े फल रखते हैं यहाँ पे बहुत सुंदर सुंदर तरीके से। और यहाँ पे देख सकते हो गाइस ये है हमारे सुकान मांस, जो कि हम लोग सीधरा बोलते हैं और आसामीज में खुकान मांस बोलते हैं। मछली को सुखा के ऐसा बनाते हैं। और यहाँ देखिए गाजर, बीट, शिमला मिर्च, करेला सब कुछ रखा है गाइस। ताज़ा ताज़ा सब्जी मिलता है यहाँ पे। ये देखिए लाई साग बहुत ढेर सारा रखा गया है। हमारे ये बाज़ार में आप जैसा चाहो वैसा सब्जी मिल सकता है। आप लोग एक बार इस बाज़ार में ज़रूर आइएगा, बहुत मज़ा आएगा। ये सारा जो दिख रहा है ये सारा सब्जी मार्केट है। यहाँ से आप जो चाहो ले सकते हो। और इधर है देखो खास जगह ये है गाइस, ये है मछली। आप मछली देखो कैसा चाहे वैसा मछली यहाँ से आप उठा सकते हो। ये देखो कैसे कैसे तरीके की मछली मिलता है गाइस। आप लोग हैरान हो जाओगे देखोगे तो। एक बार ज़रूर आना हमारा यहाँ का बाज़ार देखने के लिए। यहाँ पे देख सकते हो मागुर मांस बोलते हैं। ये जो मागुर मांस है बहुत टेस्टी यम्मी होता है खाने के लिए। और इधर भी मछली उधर भी मछली, ढेर सारा मछली बाजार है गाइस। यहाँ से मैंने थोड़ा मछली ले लिया है। ये जो उठा रहा है ये मैंने मछली ले लिया है यहाँ से। मछली लेने के बाद मैं निकलती हूँ इधर मिठाई की दुकान की ओर। ये देखिए यहाँ पे रखा है मिठाई, गुड़ मिठाई।
और ये चीरा है जो कि मैं यहाँ से थोड़ा गुड़ मिठाई लेने के लिए यहाँ पे खड़ी हो चुकी हूँ। बाज़ार से सारा काम निपटा के मैं निकल चुकी हूँ घर के लिए। घर जाने से पहले थोड़ा पानी पूरी खाना तो बनता है, तो यहाँ से पानी पूरी खा के मैं पहुँच जाती हूँ घर। तो इतने टाइम तक मेरे ब्लॉग को देखने के लिए आप सभी को दिल से धन्यवाद। तो अब मेरा ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching everyone, bye bye.